Hello ladies and gentlemen, मेरा नाम है Vivek Senni और स्वाग्याद है आज की एक और वीडियो में आज की जो वीडियो है वो काफी important होने वाले है क्योंकि हम लोग SUVs की उपर काफी depend है और जितने भी Indian से SUVs lover होते हैं कहीं न कहीं क्योंकि वो एक road presence देती है एक macho look देती है आपकी personality को तो इसलिए हम prefer करते हैं एक SUV और 2013 के बाद से एक बहुत बड़ा बदलाव आया है इंडियन आटोमोबील मार्केट में जापे SUVs काफी हद तक राज करने हैं चाहे वो below 10 lakh segment हो या फिर above 10 lakh segment हो तो बस आज की इस वीडियो में हम यही top 10 गाडियों के बारे में बात करेंगे जो 2019 में launch होने वाली है SUVs specific और अगर आप हो मेरे channel पे नए तो आप जल्दी से कर लिजे इस channel को subscribe ताक कि ऐसी ही कुछ interesting videos आप सभी के लिए मैं में बनाता रहूँ सबसे पहले SUV की बात करते हैं जो अभी फिलाल बहुत से लोग वेट कर रहे हैं वो है महींद्रा XEV 3W यह Tivoli के उपर ही बनी हुई है सैंग्यों टिवोली अगर आप जानते हो तो और इसमें आने वाला है 1.5 लिटर का डीजल इंजन चांसेज यही है कि वो मरैजो वाला जो डीजल इंजन जो 121 BHP की पावर प्रियूस करता है वो इसमें दिया जाएगा साथ ही 1.2 लिटर का टर्बो चार्ज इंजन भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा बहुत सारी अच्छी वीचर्स के साथ में यह गाड़ी आपको आफर करेगी और कंपीट करेगी ब्रेजा, नेक्जॉन, एंड एको स्पोर्ट के साथ में यह 4th compact SUV होगी महिंद्रा के ओर से तो नजरे टिकाय रखना इस गाड़ी के ओपर क्योंकि काफी अच्छा प्रोड़क्ट है काफी चैलेंजिंग प्रोड़क्ट है, बहुत एस्पिरेशनल प्रोड़क्ट यह होने वाला है महिंद्रा के एंड से सो मेरे क्याल में अभी coming month में यह गाड़ी आपको देखने को मिल सकती है Indian roads पर दूसरी SUV की बात करते हैं Indian car manufacturer जी हां में Tata Harrier की बात कर रहा हूँ Tata Harrier जो है वो 2 liter diesel engine के साथ में आप पर offer करेगा जो feed sourced है और 140 bhp के power produce करेगा यह engine साथ ही Tata Harrier की बात करूँ तो यह काफी astonishing product रहेगा Tata का और बहुत सारे class leading products को यहाँ पर यह compete करने वाला है जिनमें से Creta का top end भी होगा साथ ही Jeep Compass और Hyundai की Tucson भी यहाँ पर देखने को आपको मिलेगा इसके competition में यह जो product है बहुत सारे अच्छी features के साथ में आ रहा है manual transmission ही आपको offer करेगी Tata अगर मैं यहाँ पर बात की जाए automatic transmission या petrol engine की तो फिलहाल offer नहीं होगा और 6-speed manual transmission जो की diesel engine के साथ में गाड़ी आईगी वही आपको फिलहाल तो देखने को मिलेगी बात करते हैं तीसरे AC SUV की जी हाँ यह है निसान की offering और निसान kicks की मैं आपर बात कर रहा हूँ 22 जन्वरी जो है यह launch rate इसके expected है और इस काड़ी की अगर मैं बात करूँ तो यह same platform पे आ रहे है sadly जो आपने duster, capture, terreno में देखा है same ही engine आपको यहाँ पर जो है निसान kicks आपको offer करती हूँ नजर आएगी जो कि 1.5 लिटर का diesel engine and 1.5 लिटर का ही petrol engine है same power produce करेगी, same talk produce करेगी तो यहाँ पर अगर मैं features की बात करूँ तो traction control के साथ-साथ 4 airbags and 360 degree camera यह गाड़ी आपको offer करती हूँ नजर आएगी बहुत सारी promotional activities निसान kicks ने already इसकी run कर रहे है जैसे कि influencer को international trips offer की थी दुबई की साथ ही 1000 km का marks निसान kicks ने बाकी influencer को भी offer किया कि वो achieve करके दिखा और अपने expressions यहाँ पर show करें फिलाल results तो काफी अच्छे आ रहे हैं यह product निसान kicks ले काफी important product है क्योंकि हाल फिलाल कि अगर हम बात करें तो कोई भी ऐसा major update या फिर major गाड़ी निसान kicks नहीं बना रहे है और उनके sales figure दिन प्रते दिन जो है वो गटते जा रहे है तो this is a very important product for them और अगर यह product उनके लिए hit साबित होता है तो वो काफी आगे आने वाली SUVs पर भी plan करने वाले है बात करते हैं एक और ऐसी product की यह है Kia की SP concept जो की आपने 2018 Auto Expo में भी देखी थी मुझे काफी killer लगा था लेकिन वो concept phase में थी तो जादा expectations हम उस जैसी तो नहीं कर सकते हाँ at least 80% production phase में अगर Kia लेके आती है तो मेरे ख्याल में एक बहुत मावलस product यह होने वाला है अगर मैं आपर engine offers की बात करूँ यह platform offer की बात करूँ तो यह जो platform पे आएगी वो Krata का next generation भी उसको अचीव कर सकती है engine options की बात करें तो यह वही engine options में आएगी जैसे में Krata फिलहाल offer कर रही है और features भी यहाँ पर abex, abs, vdbd, electronic stability program, traction control जैसे features देखने को मैंनेगे अच्छी बात यह होगी कि एक और भी advanced level में होगी premium आपको देखने को मिले के और ज़्यादा इसके headlight सुनीड है फुली LEDs होंगी जैसे कि आपने concept phase में भी देखा था पांचवे product की बात करते हैं यह है Hyundai की lineup और इसका नाम है Carlinow जो आपने 2016 Auto Expo में concept phase में देखी थी यह जो गाड़ी है वो काफी अच्छी तो नज़ार आई है बट concept phase में होने के वज़ासे इसके naturality जो reality में आईगी वो तोड़ी different होगी अगर मैं engine options की बात करो तो यहाँ पर 1.4 लिटर का engine option आपको मिलेगा 1.2 जो है वो शायद आपको change करता हुआ है यहाँ पर Hyundai in नज़र आए petrol engine की में बात करो बढ़ा compact SUV होगी जो की compete करेगी ब्रेज़ा के साथ में, Nexon के साथ में, EcoSport के साथ में और SUV 3W जैसी गाड़ियों के साथ में तो मुझे तो काफी इंतजार है इस गाड़ी का चटी SUV की बात करते हैं यह है Ford की क्यूगा यह मेरे खाल में कुछ end तक ही 2019 के end तक ही Ford plan करेगी क्यूगा आना यहाँ पर काफी important भी है, reason being क्यूगी Ford की lineup अगर हम देखें तो EcoSport के बाद में direct उनके पास एक product आता है Endeavor जो की EcoSport से 3 times महंगा है, उसके बीच में कोई भी filler car available नहीं है तो मेरे ख्याल में एक filler का काम करेगी और यहाँ पर 13 लाग से 18 लाग के करीब इसकी pricing जा सकती है 1.5 लिटर का petrol engine and 2 लिटर का diesel engine आपको यहाँ पर Ford offer करती हुई नजर आएगी यह तो नई गाडिया हो गई, कुछ गाडिया ऐसी भी हैं जो facelift के साथ में आने वाली है जिनमें से reno की duster है तो 7th position में reno की duster को रखता हूँ यहाँ पर reno की अगर मैं sales figure की बात करना तो बहुत फीगी हो चुग है चाहे वो quid हो, चाहे वो duster हो, चाहे वो capture जो की एक proper flop थी और logi भी एक proper flop रही है reno के लिए अगर यह वो facelift लेके आते हैं तो एक बहुत अच्छा decision मेरे ख्याल में reno की तरफ से नहीं होगा अगर एक generation लेके आते हैं तो मेरे ख्याल में बहुत अच्छा decision ही हो सकता है duster अपने जमाने की बहुत successful गाड़ी है और अगर फिलाल duster का facelift की जगह है वो generation लेके आते हैं तो एक grand success duster को यहाँ पर मिल सकती है इसके अलावा बात कर लेते हैं अगर facelift आता है तो यहाँ पर LED DRLs आ जाएंगे यहाँ और three spitable जो आपको headlamps अभी फिलाल में duster में मिलती है वो देखने को मिलेंगे cosmetic changes ही आपको यहाँ पर अंदर और बाहर देखने को मिलेंगे क्योंकि mechanical changes के नाम पर मुझे नहीं लगता कि Renault फिलाल कुछ भी offer करेगी 1.5 लिटर का diesel engine और 1.5 लिटर का ही petrol engine जो हाल फिलाल में duster में आता है वही आगे इसके facelift में भी carry on किया जाएगा बात करते हैं एक और facelift की है हिंडाई की Tucson हिंडाई की Tucson की sales जो है वो काफी drop हुग है जबसे Jeep Compass ने आपर entry मारी है तो Jeep Compass को थोड़ा सा और target करने के लिए साथ ही Tata की Harrier को target करने के लिए Hyundai जो है एक और facelift variant लेके आएगा जो की completely LED यूनिट के साथ में आएगा या निकिसके headlamps जो है वो completely LED होंगे top trims में, base trims में आपको नहीं आपर projection ही देखने को मिलेगी although Tucson काफी अच्छी लगती है देखने में एक बहुत ही handling you know oriented गाड़ी है उसकी handling and performance की बात करूं तो काफी अच्छा engine figures है उसके चाहे वो petrol की बात हो और चाहे वो diesel की बात हो 155 BHP आपर petrol में and 185 BHP आपर diesel में वो offer करत है और अगर में facelift की बात में तो same engines आएंगे जो cosmetic changes आएंगे वो superior काफी अच्छे लगने वाले है और इसको ज्यादा muscular बनाएंगे competition की बात करेंगे Jeep Compass, Tata Harrier और Ford Q जो launch होगी अगले इस से साल end तक उनको ये compete करेगी साथी traction control, electronic stability program, airbags, savings with EBD जैसे features यहांपर offer करती ही नजर एंडेवर, Thailand में और Australia में इसका एक facelift version जो है वो spy shots के साथ में नजर आया था और उसमें जो हलके से minor tubes किये गए थे इसके grill पे और इसके fog lamp unit पे तो वो ही इंडिया में तो आएगे लेकिन वहाँ पर engine options आपको 2.0 liter का engine option दिया जा रहा है जो Ford Australia and Ford Thailand में offer कर रही है बट इंड start swap button जैसी features आपको यहाँ पर avail करती जाएगी और साथ ही इसके infotainment system में भी बजलाव आपको देखने को मिलेगा एक और product की बात करते हैं यह है मिस्तु बिशी pajero sport बहुत दिनों से update इसका due था 2015 में इसकी नई generation है थी जो international market में काफी धमाल मचा चुकी थी बहुत अच्छी लग रहे है killer locks chrome का बहतरी इस्तमाल और LED जो है tail lamps यहाँ पर as well as head lamps यहाँ पर use किया मिस्तु बिशी ने इंडिया में आती है तो मुझे कहीं नहीं लगता कि जो pajero fans है जाग रुक होंगे या फिर उनको काफी अच्छा लगेगा बट फिलहाल जो मिस्तु बिशी की इंडिया इंजन को कहते है मीवेक डिजल इंजन जो की 2.4 लीटर का यानि के 2400 सिसी का इंचन है 430 न्यूटल मीटर की यह बेच की प्रोडूस करेगा 4x4 वेरेंट के साथ में आईगी जो की BS6 compliant हो सकता है 8-speed automatic transmission यहाँ पर आपको offer करेगा मिस्तु बिशी तो यह तो थी कुछ step 10 कार जो इंडियन मार्केट में 2019 में आएंगी और कुछ ऐसी गाडियों की भी बात कर लेते हैं जो अंटर्ज रह गए हैं जैसे की MG ग्रूप की ZS जो की इलेक्ट्रिक कार होगी 48 kWh की बेटरी के साथ में यानि लिथेम आयन बेटरी इसको 425 किलो मीटर की रेंज देगी 115 BHP के स साथ में 230 Nm का टॉग ये प्रोडियूस करें साथी होंडा की HRV, Detson की एक Compact SUV और Jeep Compass Trail Brace जो है वो ऐसे ऐसे प्रोडक्ट्स जो है और भी 2019 में आपको देखने को मिल सकते हैं तो ये तो थे कुछ अपडेट्स कुछ गाडियां जो 2019 के लिए काफी aspirational हम लोगों के लिए हो सक बाइ टेक क्यार एंड कीप लविंग यो कार ड्राइव सेफ